तो फ्रेंड्स, तड़के वाला aam ka chunda इंस्टेंट बन के तैयार हो गया है। आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा आसान है बनाना और उतना ही स्वादिष्ट भी है। आप इसे बिना प्रिजर्वेटिव के एक से दो साल तक आप इसे रख सकते हैं, ख़राब भी नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का video. Hello friends, welcome back to Veg-Kitchen Point. तो आम का इंस्टेंट chunda बनाने के लिए यहाँ पे हमने कुछ आम लिए हैं और जब भी आप chunda बनाएं तो बड़े साइज़ के आम लें। बड़े साइज़ के आम लेने से उसके पल्प ज़्यादा निकलते हैं और उसको जब हम क्रश करते हैं तो हमें सुविधा होती है। और उसे हम अच्छे से धो के और सुखा लेंगे, मतलब कपड़े से पोंछ लेंगे और इसे इस तरीके से छील लेंगे। छीलने के बाद से ये मोटे साइड से हम इसे क्रश कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं और अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इंस्टा पर फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा नई नई रेसिपीज लेके आती रहती हूँ। यहाँ पे हमने क्रश कर लिया है इस तरीके से। देखिए इतने लच्छेदार हमारे आम के जो क्रश हुए हैं, इसकी क्वांटिटी इतनी है और ये छिलके और गुठलियाँ उसकी मात्रा इतनी निकली हुई है। अब इतना सारा छिलका और गुठली के बाद जो हमारी क्वांटिटी है पल्प की वो इतनी है। यहाँ पे हमने शुगर लिया हुआ है वो 400 ग्राम है और 300 ग्राम तक गुड़ है। तो जितना हमारे पास पल्प है उतना ही हमने गुड़ और शुगर लिया हुआ है। यहाँ पे आप अपने स्वाद के अनुसार भी कम कर सकते हैं, या आम अगर ज़्यादा खट्टे होते हैं तो भी वहाँ पे थोड़ा मिठास के लिए के लिए जो हमें गुड़ या चीनी डालना होता है उसे हमें कम या ज़्यादा करना पड़ता है। यहाँ पे कढ़ाई में हमने जो क्रश किए हुए मैंगो थे उसे डालने के बाद से शुगर और गुड़ को डाल लेना है, उसे गलाने तक ध्यान देंगे। यहाँ पे पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। अब गुड़ और चीनी को मिक्स कर लेंगे। उसके बाद से हम उसमें हल्दी डाल देंगे छोटे चम्मच से आधा चम्मच तक, और साथ साथ आधा चम्मच तक काला नमक भी हमने डाला हुआ है, कैमरे में दिख नहीं पाया है। देखिए चीनी और गुड़ गल गया है और बहुत ही ये पानी पानी जैसा हो गया है। अब इसमें हमने ऐड कर लेना है चिली फ्लेक्स। आप चाहें तो पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन चिली फ्लेक्स मैं यहाँ पे फ्रेश डाल रही हूँ। और उसके साथ डाल रही हूँ एक चम्मच तक भुना हुआ जीरा, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। और आधा चम्मच तक सौंफ का पाउडर। एक तो सौंफ ठंडक देता है और आम के साथ इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। अगर आपको पसंद नहीं है सौंफ तो आप मत डालिएगा, वैसे टेस्ट आपका बहुत ही बढ़िया हो जाता है इससे। तो इसे तेज़ आंच पे ही हमें पकाएंगे, क्योंकि तेज़ आंच पे पकाने से क्या होगा कि आम के जो लच्छे हैं वो जैम के तरीके नहीं होंगे। Chunda जो बनेगा आम का वो एकदम लच्छेदार और थोड़ा क्रंची बनेगा, इसलिए हम धीमी आंच पे उसे नहीं पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, aam ka chunda बहुत ही आसान बनाना है, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ पे हमने देख लेना है एक तार की चाशनी तक इसे पकाना है। ये देखिए अभी काफ़ी हद तक ये तैयार हो गया है। अब हमने गैस बंद कर लेना है और गैस बंद करने से पहले हम आधा चम्मच घी में आधा चम्मच तक जीरा और आधा चम्मच तक कलौंजी को हम तड़का लेंगे। और इस तरीके से हम फिर आम के चुंदे में हम इसे तड़का देंगे। और इस तरीके से फ्रेंड्स जब आप बनाइएगा तो बहुत ही क्रंची टेस्ट आएगा ये जीरे का और कलौंजी का, और इसका टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है।
तो आप जब भी इस तरीके से आप आम का chunda आपको बनाना हो तो आप इस तरीके से उस पर छौंक या तड़का डालिएगा और जो आपका आम का chunda बनेगा बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। और सबसे लास्ट में हमने एक चौथाई चम्मच तक गरम मसाला डाला हुआ है, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट कर देगा इसे। अगर आपको गरम मसाला पसंद नहीं है तो मत डालिएगा। वैसे ही आम के छुंदे को बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बना देता है। बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन ऑप्शनल है, लेकिन बहुत ही स्वादिष्ट आम का chunda बन के तैयार हुआ है फ्रेंड्स। आप इसे रोटी पराठे के साथ खाइए। और सबसे अच्छी बात है कि हमने कोई प्रिजर्वेटिव भी नहीं डाला और ये ख़राब भी नहीं होगा। आप एक से दो साल तक आप इसे बना के रख के और इसे यूज़ कर सकते हैं। आप इसे सिर्फ गुड़ या सिर्फ चीनी में भी बना सकते हैं, ये आपके ऊपर है, लेकिन आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिए। बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी बनी हुई है। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी से आपको कुछ भी सीखने को मिलता है तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। अगर यूट्यूब या इंस्टा पर देख रहे हैं तो फॉलो करना मत भूलिएगा। खट्टे, नमकीन या मीठे, फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी नए रेसिपी के साथ। और इस वीडियो को देखने के लिए thank you.